मेरा नाम है सक्षम डोबरियाल, ये है Nrx knowledge channel. यहाँ पर हम बातें करते हैं ड्रग्स के बारे में। और जो मेरी वीडियो थी, जो लास्ट वीडियो थी, उसमें मैंने बात की थी डिफ्यूज़न के बारे में। डिफ्यूज़न तो हो गया, अब डिफ्यूज़न के आगे एक और चीज़ है जो उसका अलग ही फ्यूजन है, होता तो वो भी एक डिफ्यूज़न का ही प्रकार है, ठीक है, थोड़ा फर्क है। उसका नाम है osmosis. osmosis होता क्या है, osmosis की कुछ एप्लीकेशन, osmosis का सेल मैकेनिज्म कैसा रहता है, क्योंकि वो जानना ज़रूरी है कि osmosis का सेल मैकेनिज्म क्या क्या रहते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये नाइन्थ क्लास हो, चाहे ये ग्रेजुएशन लेवल पे हो, चाहे कहीं भी हो, ये आता है, ठीक है। अब बात करते हैं osmosis के बारे में। तो osmosis क्या है? osmosis एक पैसेज है वाटर का, वाटर के जो मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, क्या है, from region of a higher concentration, ठीक है, हायर कंसंट्रेशन से एक सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है, हायर कंसंट्रेशन के सेमी परमेबल, ये एक पानी है, मॉलिक्यूल्स है, एक ये सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है, यहां से क्या हो रहा है, तुम्हारा लोअर आपके, अ, रीजन क्या बोलते हैं, लोअर वाटर कंसंट्रेशन में पास हो रहे हैं, ठीक है, हायर से लोअर में पास हो रहे हैं, किससे, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन से। osmosis प्रोसेस जो काम कर रहा है वो एक पैसेज का काम कर रहा है, एक रास्ते का काम कर रहा है, ठीक है, सिंपल साफ बात, ठीक है, osmosis के बारे में। osmosis है जो प्रोसेस रहता है, मैंने क्या बोला, डिफ्यूजन की तरह ही है, थोड़े से फर्क है, थोड़ा अलग बात है, वो तो रहती ही है, लेकिन है सेम। osmosis में क्या है उसका, हम क्या उसमें बात है, osmosis पूरा का पूरा मैकेनिकल डिफ्यूजन पे बेस्ड है, ठीक है, पूरा मैकेनिकल डिफ्यूजन प्रोसेस है। इसमें क्या हो रहा है कि जो सेल है वो एब्जॉर्ब कर रहा है पानी, पानी को एब्जॉर्ब कर रहा है अपनी एनर्जी बिना लगाए, पानी को एब्जॉर्ब कर रहे हैं सेल अपनी एनर्जी बिना लगाए। ये है आपका osmosis. कैसे काम कर रहा है ये तो बता दिया, ठीक है, पूरा बता दिया, ठीक है, हायर से सेमी परमेबल, लो से, और क्या है करेक्टरिस्टिक बता दी, ठीक है। अब osmosis सेल का क्या रहता है ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि सेल में उसका क्या रोल रहता है और osmosis में क्या-क्या होता है। जैसे कि बताऊंगा अभी मैं osmosis का आपको एप्लीकेशन भी बताऊंगा, क्या उसके यूज हैं, ठीक है। अभी जैसे मैंने यहां पर बताया कि osmosis एक प्योरली क्या है, मैकेनिकल डिफ्यूजन प्रोसेस है, सेल एब्जॉर्ब कर रहा है पानी को अपनी खुद की कोई एनर्जी लगा के नहीं, ठीक है। ये प्लांट्स में भी होता है, जो रूट रहती है, जड़ें रहती है प्लांट की, उसके अंदर भी क्या रहता है, जो उसकी जड़ें हैं वो जड़ें भी इसी प्रोसेस से पानी खींचती हैं और ले जाती हैं। आपको पता होगा एक टिश्यू रहता है जाइलम, है ना, तो यही ऐसा ही काम रहता है। सब कुछ एक मशीन ही है, हम भी एक मशीन ही है, प्लांट भी एक मशीन ही है और एनिमल भी एक मशीन ही है, सब ऐसे ही काम करते हैं और ऐसे ही चलता रहता है। बिल्कुल अच्छे से सबको बनाया गया है, अच्छे से सबका एक प्रोसेस रहता है, बिल्कुल अच्छे से बनाया गया है, ठीक है। बात कर लेते हैं, फिर आ जाते हैं सेल पे कि सेल पे क्या रोल है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्रेजुएशन लेवल पे भी इसके बेसिक क्वेश्चन आते हैं। आप जूलॉजी पढ़ो, आप लाइफ साइंसेस पढ़ो, आप फार्मेसी पढ़ो, आप बायोकेमिस्ट्री पढ़ो, आप ह्यूम-, आप डॉक्टरी में भी आ, जो रहता है उनका बायोकेमिस्ट्री सेम ही रहता है, उसमें भी रहता है थोड़ा बहुत अगर रहता है क्वेश्चन सेम ही है सब कुछ। तो आते पढ़ते हैं क्या रहता है, देखिए ध्यान से सुनना। अगर कोई मीडियम सराउंडिंग जो हमारा सेल है, ये हमारा सेल है, ठीक है, उस पर हायर कंसंट्रेशन है, मतलब बहुत ज्यादा डाइल्यूशन पानी है, उसके आसपास पूरा पानी ही पानी है, तो क्या हो रहा है कि सेल तो बोल रहा है यार आजा पानी, तू तो आजा, तो पानी को तो करे जा रहा है, एब्जॉर्ब करे जा रहा है। पानी को एब्जॉर्ब जब वो करे जा रहा है, करे जा रहा है, करे जा रहा है, करे जा रहा है, बहुत ज्यादा डाइल्यूशन हो रही है, बहुत ज्यादा डाइल्यूशन, पानी बहुत ज्यादा आ रहा है, बहुत ज्यादा डाइल्यूशन होने से क्या हो रहा है, hypotonic कंडीशन बन रही है, जिसको हम hypotonic solution बोल रहे हैं, यहां पर hypotonic solution कहा जा रहा है। इससे क्या हो रहा है कि सेल बर्स्ट अप, पानी तो लिए जा रहा है, एक लिमिट होती है सबकी यार कि मैं इतना खा सकता हूं, मैं इतने वर्कआउट कर सकता हूं, मैं ये कर सकता हूं, तो पानी लिए जा रहा है, सेल लिए जा रहा है, लिए जा रहा है, तो क्या हो रहा है एक टाइम से बर्स्ट, बूम, सेल का फटना निश्चित है इस केस में, ठीक है। ये तो था पहला केस। दूसरे केस पे बात करें, दूसरा केस क्या है, इसे हमने कहा आपने hypertonic का। अब बात करते हैं isotonic. isotonic, आइसो का मतलब ही होता है सेम, सेम। तो सेम से क्या समझोगे कि सेम क्या है, ध्यान से समझना। अगर वही मीडियम, ये रहा सेल, वही मीडियम, वही वही मीडियम पे हम वही मीडियम पे लिया है कि वही मीडियम पे आ गया सेल है, वहां पर हमने पानी की कंसंट्रेशन ज्यादा नहीं रखी, उतनी ही रखी है जितनी सेल को चाहिए। एक क्या बोलते हैं, एक आ, बिल्कुल सटीक कह सकते हैं कि उतना ही पानी चाहिए और उतना ही चाहिए। तो क्या होगा, क्या होगा भाई, जितना उसे एब्जॉर्ब करना उतना एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है। मूवमेंट वाटर का नेट नहीं रहेगा और इसे हम कहेंगे isotonic solution. क्या कहेंगे, isotonic solution. Isotonic solution का एग्जांपल रिंगर सॉल्यूशन रहता है, सुना होगा NaCl का, एक आइसोटोनिसिटी रहती है। आइसोटोनिसिटी आपके ब्लड में, ठीक है, आंख में मेंटेन होनी चाहिए, ठीक है, इनका पीएच लगभग सेम ही रहता है, ठीक है, दोनों का। तो isotonic solution कहा जाएगा। सेम सेम में तो उतना ही रहेगा, ठीक है, मैंने आपको बताया ज्यादा का बताया, ठीक है। अब तीसरा केस जिसे हम कहेंगे hypertonic, हाइपो कम, आइसो सेम, हाइपर ज्यादा। हाइपर में क्या होगा, हाइपर में क्या है, वही मीडियम है, लोअर कंसंट्रेशन ऑफ पानी है, ठीक है, लेकिन कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन है, सेल के आसपास कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन डाल रखा है यार, कंसंट्रेटेड। तो जब कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन है, ठीक है, तो क्या होगा, अपना ऐसे गया लोअर उस पे, तो सेल क्या हो गया, श्रिंक हो गया, श्रिंक, डूब गया, श्रिंक हो गया। तो जब ये प्लांट सेल में होता है तो इसे क्या कहते हैं, ध्यान से सुनना, आता है ये, ठीक है, यहां लिख देता हूं, ठीक है, प्लाज्मोलाइज्ड सेल।
प्लांट सेल में हुआ तो plasmolyse cell, PP plasmolyse cell. अगर यही चीज, यही सेम फिनोमिना होता है एनिमल सेल के अंदर, एनिमल्स, हम भी तो एक एनिमल ही हैं, ठीक है, रणबीर कपूर की पिक्चर भी तो आ रही है, ठीक है, तो एनिमल सेल में होता है, ठीक है, हमारे में होता है, तो हम इसे कहते हैं क्रीनेटेड, क्रीनेशन, इस प्रोसेस को कहते हैं crenation, C R E N A T I O N, ठीक है, क्रीनेशन, ठीक है, ध्यान से, तो हम इसे क्या कहेंगे, क्रीनेटेड, ठीक है, ये रहेगा। और क्या होगा, सेल तो श्रिंक हो गया, hypertonic है, ठीक है, तो hypertonic में श्रिंक हो रहा है, hypotonic में बर्स्ट हो रहा है, isotonic में एक सेम निर्धारित, कुछ नहीं हो रहा, आइसो मीन सेम, खत्म बात। कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं, यहां डॉट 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 पानी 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 बना दो, ठीक है, तो क्या होगा, ध्यान से देखना, ये तो तुम्हारा क्या रहेगा, isotonic, तो सेम ही था, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, सेम, ठीक है, it's look cool, ठीक है। सेकंड टाइम में आप देख रहे हो ये बर्स्ट अप हो रहे हैं सेल, पानी के अंदर, ये पानी में है तो बर्स्ट अप हो रहे हैं, ठीक है, तो क्या होगा, हाइपो, ठीक है, या हमारे सेल इतने सिकुड़ गए हैं ऐसे करके, इतना तो हुआ तो, तो इतना सिकुड़ गए, कोई कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन था तो सिकुड़ गए हैं। अब जब सिकुड़ गए हैं तो क्या होगा यार, मैंने कहां बोला श्रिंक है, कहां पर है, कंसंट्रेटेड है, हाइपर है, ठीक है, एनिमल सेल में है तो क्रीनेटेड है, और प्लांट्स उसमें है तो प्लाज्मोलाइज सेल है। सबको पता है भाई इसका आंसर hypertonic solution है। खत्म। क्या है osmosis का प्रोसेस, कुछ भी नहीं है, यही मैकेनिज्म पे चलता है। एंडो एक्सो osmosis भी कर सकते हो अपना, तुम सॉल्ट डालना अंडे में रहती है, लखमीर सिंह के अंदर दे रखी है, आप लखमीर सिंह से भी इसको अच्छे से पढ़ सकते हैं इसके बारे में, सेल के बारे में, और भी बुक्स है। मैं आपको सिंपल वे में मैंने आपको बताया कि क्या होता है आज osmosis प्रोसेस, ठीक है, डेफिनेशन बताई, एप्लीकेशन क्या रहेगी osmosis की, osmosis की एप्लीकेशन रहेगी, एक तो मैंने प्लांट का बताया जो नेचुरल है, osmosis का जो प्रोसेस है वो आपके घर में जो आरओ रहते हैं प्योरीफायर, ठीक है, आप जो पानी पीते हैं आरओ, कैंट वेंट दुनिया भर क्या है, कैंट तो बहुत महंगा है, ठीक है, ये सब जो रहता है ये उसमें यूज होता है, ये osmosis के ही प्रोसेस पे काम करता है, ठीक है, और सिंपल डिफ्यूजन मैकेनिज्म पे ही काम करता है, ये इसका बेसिक मैकेनिज्म है, सिंपल डिफ्यूजन एंड osmosis, ठीक है। तो ये कुछ एप्लीकेशन रही, और भी चीजें देखते रहना, और भी है, साइंस तो कनेक्टेड है भाई, ठीक है। और यही था भाई osmosis, और क्या कह सकता हूं मैं, और तो बाकी कल ईद मुबारक, ठीक है। मेरा नाम है सक्षम डोबरियाल, ये N R X knowledge channel, bye bye, see you again.